पढ़ेगी, अगर मार्केटिंग करना है, तो हमें चालाक होना पड़ेगा कि हमारी सामने मॉंटास हो है, हमारी सामने बड़ी-बड़ी कंपनिया है, कोई रैजी-बैजी आत्मा नहीं है, जिसको आप दू बना सको, आपके सामने बड़े लोग है, तो आपको बड़े लोग के स्तर पर आपके दिमाग का इस्थेमाल करना पड़ेगा, और वही पर जाकर हमें मार्केटिंग शुरू करना पड़ेगा, और जितने भी यहाँ यू आवर गए, खास करके, और जो कृष लोग निकलते जा रहे हैं, देख लो, तो इस सेक्टर की तेजी आएगी, आएगी और आएगी, और तेजी में भी आपके पास एक सबसे बड़ा ऑप्शन है, और वो है फार्म विजिटर्स, यह सबसे बड़ा ऑप्शन है, आप एक फार्म टूरिजम बनाओ, जिसके पास बड़ी जमीन है, उसके साथ कॉलबरेशन करो, और अमिता पच्चन के शब्दों में बड़ा बड़ी जगह बना लो, बैल वाला गाड़ा बना लो, यह सेयर में जो लोग रहते हैं, बंबय अमदावाद, वो ठक चुके है, पूरी तरह ठक चुके है, इतना ठक चुके है, बीपी है, डायबेटिश है, ब्लड पेशर है, टेंशन है, वो वही जीना ही नहीं चाहते, उनको उनको बिल्कुल फ्री चाहिए, वही पर ऐसा इंप्रास्ट्रक्चर कभी मत बनाओ, क्योंकि इंप्रास्ट्रक्चर ते तो ठक करा है, वही पर मिट्टी घार का मकान बना बेल, गाड़ी वसालो, और एक पाटिया लगा दो, आगर कुछ दिन गुजारो मेरे खेत में, क्या बना दो, कुछ दिन गुजारो मेरे खेत में, फिर देको, पैसा चपने लगेगा, वो आएंगे, दो दिन आपके खेत में ठेहरेंगे, आपका और्गощर खायेंगे, बे तो मेरा किसान क्यों नहीं कमा है तो यह जवान जो लड़के में उनको खास कह रहा हूं आप उसकौन सब पर क्लियर करिये बड़ी जगल हो और यह टाइटल जरूर पैसे वाले बनाएगा है बनाएगा कुछ दिन गुजारो मेरे अगर आपको वही से गोबर उठाना है आज तो कोई उठाएगा लेबर भी नहीं आएगा पर यह जो लोग आएंगे मंबई दिल्ली से उनको यह कहना कि गोबर का जो रस है वो सर से गिर कर यहां तक आएगा तो सर का बीपी कम हो जाएगा देखो आपको स्किल्द लेबर मिल जाएगी मुफ्त में यह सब करना पड़ थोड़ा जिटींग करना आपका। थोड़ा जूट जोट बोलना क्या कंपनी फेरे लोवनी निगे को गोसिको यह कर सकी फिर भी बेक्तिक तो हमें थोड़ा जूट जूट ज बोलना थो're out here है जाय क Right शे Moran कमायगा किसान मजबूत बनेगा तो दिश्कारतंत्र बनेंगा तो डिमाग ये पूरा ख्याल जो है जम्लिक एक इसी क्रिसी बिंढम रासानी क्रिसी वह इद्षर्रा का खेल है ही नहीं वो यहां का खेल है कहां का खेल है दिमागी खेल है और वो खेल हमसे खिलाया जा रहा है अभी हम समझ नहीं पा रहे हैं हमको पता ही नहीं है कि खेल कहां खेला जाता है हम उसे कथपई यह महिदगार नहीं मैं एक बाद आपको बताओं यह पूरा जो खेल चाह 45 in है किसका है साथ तो करऊं तो मर चुका है कि अब तो कहो कि कंस मर चुका है और यो कंसी स्टम्वी जब कर सिस्टम्हां कर दो औंसमें यो गैस हिस्टम्व मैं आपको बता हूँ और उसको समौदने वाला एक है अध्य हंदूस्तान में हुआ भगवान्सदिशन उसने वो सिस्टम को पूरी तरह से समझा बाल्य वस्ता में उसने समझा क्या समझा कि पूरा हिंदुस्तान जो है वो गाओं से बना है गाओं से और गाओं से जो मक्षन है मलाई यह दूद है वो ही कंस सिस्टम है, कंस व्यक्ति नहीं है, वो सिस्टम है, गाउंसे सबी चीज़े ले लो, दूद ले लो, मक्कन ले लो, तब तक की छाज भी मठा भी, मतुरा जाना चाहिए, और कंस मजबूत हो जाना चाहिए, और भगवान स्रीकृष्णा ने यही समझा कि, अगर उसक क्रिशन के रास्ते पर आप जाओगे देखो कंस नहीं समझने वाला था कंस की बात छोड़ो वहाँ पर पूरे स्रिक्रिशन के इस पूरी मुहीम में पूरी मुहीम में आप समझते हो बिश्मने साथ दिया दिया बिश्मने साथ बिश्म सब जानते थे फिर भी साथ नहीं दिया बिश्म मतलब कौन बिश्म मतलब कौन आप समझते हो पर बिश्म मतल सत्ता के आसपास रहने वाले लोग सत्ता से वफादार होते हैं विश्म का प्रतिवीम क्या है मैं अपनी खुर्सी से वफादार हूं तो विश्म की बात चोड़ दो ड्रॉन ने भी दिया ड्रॉन मतलब कौन जो हम जो हमारे जैसे जो सिखाते जो गुरु है पूरी सिस्टम गुरु जो है उसने भी कृष्ण का साथ नहीं दिया समझते हुए भी वह भी दुर्योधन के साथ दुर्योधन के साथ है मतलब आप अगर किशन के रास्ते पर चलोगे तो एक ठान लेना आपके साथ नभीश्म होगे नत्रोन होगे नतुर्योधन होगा आपको अकिला यह की जंग जी किशन ने वो करके जिए है अब हम लोग कहते हैं कंस तो मर चुका है का स्टो मतल नहीं सिस्टम के रूप में आज भी है मैं आपके अब जगत अम कंस को नहीं समझेगे कि लिए ने की फुरियों तो दो प्रकार के खिशान है मैं मानता हूं यह कैसे है जो उस र एक तो नहीं नहीं शुरुआत कर रहे और दूसरे थोड़ा मंजिल काटी कोई ने जादा काटी तो जैबिक खेती के बारे में सबसे पहला आमको कॉनसेफ्ट जो ही क्लियर हो गया है अध्यात्मिक कुरुसी के बारे में कॉनसेफ्ट क्लियर कर लो कि हमें करना ही है क्योंकि उसकी जरूरत थी हमने कर दी कई बार शादी कर लेते और फिर पता चलता है फिर पात्रा अच्छा नहीं तो चुटा चडा ले लेते हैं तो मालों कि हमने अमने घल्दी कर ली तो चुटा चडा का समय आ गया उससे चुटने का और हमें अपनी कृसी के और चलना पड़ेगा और अगर आप कह दो कि ये कृसी संबाँ नहीं है तो गलत है यह कृस्ति नहीं है तो घलात है समझ लो मैं बात कर रहा हूं 818 की चक्षी 2022 लो की अधार्स म cling घार्स अनीस की मैं बात कर रहा हूं न पोटास थी, न हर्वी साइड थी, न वीडी साइड थी, और उसमें 14 प्रतिशत कौटन था, कितना? 14 प्रतिशत कौटन था, इन सालों को कपड़े हमने पैना हैं, और आध हम उनकी प्याशन लेने जा रहे हैं, उनको कपड़े हमने पैना हैं, कार्कि 14 प्रतिशत हम कपास करते हैं तो इस वक्त हमारे किसान उसी में से पैदा करते थे उसका मूल कारण एक ही था हमारे पास था गववंच क्या था गवंच गाये इतनी थी गायों का गोबर इतना हो रहा था और मैं आपको हाथ जोड़के कह रहा हूं कोई जई अई मैं कुछ भी कह दे सुबह अभीशक भाया से भी बात हुई कि गोबर खाद का कोई तोड नहीं है कोई निचोड नहीं है कोई तोड नहीं हाँ हरी खाद हम लोग हम लोग गोबर खाद को छोड़ के जिवामरूत के पीछे दोड़ते है गंजीवामृत के पीछे दोड़ते हैं, कांसोर्टिया के पीछे दोड़ते हैं, कुछ और डाल देते हैं, कुछ भी डालो, कुछ डालना है, बस काटते रहो, काटते रहो, हमारी मनोवृत्ती भी कंसेसी हो गई काफी लोग आते हैं बाइजी को पता है मेरे पास गवा लेने आते हैं खांकरेजंगा बोले अच्छे दूद बाली गाये दो मैंने बोला क्यूं करें खूब खिलाएंगे खूब निकालेंगे तो मैं बोला तूू भी तो कनसाइण और था जाय को मसिन बना रहों, और कई से कुछ लेने का जाधा, अब धर्ति में भी वहीं हम कंस्वाइड, दुसरों को कंस कहते हों नहीं है. कम देना है और ज्यादा लेना है हमारे निवृत्वी को कम से कम मा को देना पड़ेगा कम देना है और ज्यादा बोलेना ज्यादा काट लेना तो वो भी हम भी तो कंस हुए जहां कंस है वहाँ पाफ है और जहां पाफ है वहाँ आध्यात्म कभी नहीं देगा आध्यात्मे की क्रिसी करनी है तो उसमें शोशन नहीं है क्या नहीं है?